हराण के पूर्व शिक्षा मंतरी गीता पुकल का कहना है कि शिक्षा देश की तरक्की के साथ जुड़ा मसला है जिस पर राजनीती नहीं होने चाहिए शिक्षा में सुधार के लिए सरकार कोई प्रयास करेगी तो हम उसका स्वागत करेंगे धना प्रदर्शन हमारी सरकार के समय भी होता था लेकिन हमारी बात भी सुनी जाती चाहे वे गेस टीचर हो या पातर अत्यापक या कंप्यूटर टीचर हो बातचीत के जरीए हल निकाला जाता था हमने कभी भी लाठी चार्ट जह से अनैते काम नहीं किये हमारे साथ पूर शिक्षा मंतरी गीता बुकल जी हमारे साथ है बुकल जी सबसे पहले तो आपका स्वागत है डे नाइट में बुकल जी जिस तरह से अब भाजपा सरकार आई है कई तरह के अंदोलन जो है लगातार चल रहे हैं चाहे वो जे बीटी का मुद्दा हो चाहे कंप्यूटर टीचर्स का मुद्दा हो लगातार जो है लाठी चार्ज हो रहा है कई ऐसे हालाज जो है परदेश में पैदा हो गए आपके भी सरकार रही है आप किस तरह से देखते हैं नौ महीने की करीब सरकार हो चोकी है भाजपा की आप किस तरह से देखते हैं देखिए मामला उसमें भी सब जूडियस था लेकिन आज सरकार का शिक्षा की और विल्कुल ध्यार नहीं है शिक्षा के भगवाकरण की बात कर रहे हैं ऐसा कभी नहीं हुआ हमारी सरकार के समय में कि कोई लाठी चार्ज हो बाचित के जरी है हर जगे समस्या का जो है वो समाधान करना चाहिए क्योंकि शिक्षा कोई राजनीती करने का मुद्दा नहीं है बड़ा ही एक परदेश की तरक्की के साथ जुड़ावा मुद्दा है और चाहे वो गेस्टीचर्स की बात हो पातर की बात हो जेबीटी की बा है ना शिक्षक है पड़ाने के एक तरह से आरोप और मड़ रहे हैं वो के पूर सरकार ने जो बीज बोए हैं उसका जो खाम्याजा यहां पर भुगतना पड़ रहा है उसको किस तरह से लेते हैं कोई बात नहीं जो भी सरकार आती है वो अच्छे से काम करने का प्रयास करत भारतिय जनता पार्टी को बहुत जूट गोरकर उन्होंने सत्याहत आने का काम किया अगर हमने मानली जीए कोई भी सरकार आती है अच्छे से काम करने का प्रयास करती है आज बहुमत की सरकार है लेकिन लोग जो है इस समय पूरी तरह से मोभंग हो चुका है सरकार से क्यों पाउट आरंब ग Examples सलुक अदिकार कानून को अच्छे ढंग से लागू करने के लिए सरकार को प्रयास करने चाहिए ओर अगर कोई सिक्षा के स्ट्र में सरकार अच्छा कदम उठाएगी तो हम उसके स्वागत भी करेंगे लेकिन अब तक शिक्षा के शेत्र में विशेश तोर से बड़ा ही दुर्भागेपूर्ण रहा है प्रदेश में भारते जिनता पार्टी का कारेकाल तो बिल्कुल साफ तोर पर यहां पर पूर शिक्षा मतरी की तबुकल्द का गयाना है कि जिस समय जो हालात चल रहे हैं पंचकुला से कैमरामेन गीश दुरकापाल के साथ मनोज राथी देना इडियोज खबरों के दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर हमरों के साथ बने रहे राथ दिन